बेगुसाय जिले के बिहर जिरो माईल थाना शेद के पपरॉल इस्तित बिनाय हुंड़ाई शोरूम में भीशत आग लगने से हर कम्प मच गया आग की जानकारी कुछ लोगों के द्वारा तुरंत शोरूम के माली को दी गई इस खबर को सुनते ही शोरूम के कॉपरेटर मैनेजर नवीन कुमार्श सिंग के द्वारा इसकी जानकारी बरोनी थाना वा जिरो माईल थाना को दी गई तुरंती बरोनी थाना द्वारा फाइर विग्री ट्रीन को सुचित किया गया जिसके बाद दमकल गिगारिया माके पर पहुँश कर आग पर काबू पाया शोरूम में आग लगने से 15 से 20 लाग के संपति जलकर राख हो गई बताया चा रहा है कि बिचली के तारों में शौर्ट सरकिट होने के कारण आग लग गई शोरूम में आग लगने से दूर दूर तक अफरात अपरी मच गई शो रूम के करमचारी का कहना है कि गुरुगार की शान, वे लोग, शो रूम बन करके सभी करमचारी अपनी अपनी घर चले गए घर पहुंचते ही माली का फोन आया कि शो रूम के ऑफिस से धुआ निकल रहा है इस कवर को सुनते ही सभी करमचारी वापस आए बेटी नूस पिहार के लिए बेहुसराय से रविश्वनकर गन की रिपोर्ट अगर नहीं समय पर आते तो बहुत बड़ा हाथसा होता एक्चुली हम यहां से हम लोग चले गए तो हम बुले क्या वादी से पहले कट गया फिर हम अपना स्टाफलों को फोन करने लगे यतने में हमारे माकान हो जो जमिन मालिक है है उनसे बात किये तो वह बोले हाँ पता चला है कि धुवा निकल रहा है निसांजी के चिंबर के तरह से ठीक है हो सकता है को यह यह लगाया हो लेकिन आप हम आप महां हैं हम बोले हम ब्रूश रहे हैं हम चले आया हम गये थे डॉक्टर का अपॉइंट्मेंट था तो क्या क्या नाम हो आपका क्या नाम हूं किसी ना कि आए यह थोरा सब्सक्राइब कर दिए अग लगी थी हंडे हो स्वरूम क्या जानकारी मिली थी आपको भरवनिट थाने में जानकारी मिली कि होंड़ोई में अग लगी है शोरूम में भिने होंड़ी में हम लग सुपना मिलता है रतनास्तर के प्रस्थन की अभी क्या आई सतिति है कब आप काव पाल या पाल लिया या पाल लिया है प्रप्रोंष एंद आज करें तया नहीं है नो जरले यंदल स्काराब में भीदावधा नहीं करें लेचेंगे और संधिक्ष मावर्डियों धरो आजिए दारें देंगान। तो फूर्ड शास्थ लुड़ाय के नहीं करें आजिए नगाय आज। झाल झाल